मद्धि विदेश के ग्रहमंत्री नरुत्त मिश्रा ने कॉंग्रेफ नेता राहूल गांधी के ब्रेक फॉस्ट पॉलिटिक्स पर तंज कसा और कहा राहूल पॉलिटिक्स ही करते हैं बार के समय कहीं मेहनत कर लेते, सेवा कर लेते ग्रमंत्री डॉक्टर नरुत्तमिशा ने कहा अत्ती व्रष्टी के कारण शोईपुल और शिपुरी में बार के हालाद बने हुए हैं बीरपुर में भी चिंता की इस्थिती बनी हैं पांच हेलिकॉप्टर पहुचे हैं लेकिन वे मौसम खराब होने के कारण उन नहीं पा रहे हैं शिपुली के सिलवाडी में 400 लोग फसे हैं ऐसे ही अलग अलग जगा पर लोग फसे हुए हैं शिपुली में दो लोगों की मौत हुई है मुरैना में बिजली गिरने से एक व्यक्ति की मौत हुई है शोपुर के वीरपुर और विजयपुर में थोड़ा चिंता जनक हैं अभी स्वयम मुक्यमंत्री जी देर तक रात तक समिख्षा करते रहे हम सब लोग पूरी सरकार ध्यान दे रही है पाँच हेलिकॉप्टर कल पहुँच गए थे और अभी उड़ नहीं पा रहे हैं वहां मौसम खराब होने से हेलिकॉप्टर मौसम बेंग्यानिकों के अनुसार थोड़ी देर के बाद में वो उड़ान भरेंगे प्रसासन के सभी अधिकारी मौके पर हैं संभागी इस तर तक के अधिकारी बाड की इस्तिती की समिच्छा कर रहे हैं श्यूपरी शोपुर के सिलवाडी में 400 लोग अभी फसे हैं हर्रई में 200 लोग और बेर खेडी में 25 लोग अभी हैं श्यूपरी जिले के बिछी गाओं में पेड़ पर तीन आदवासी हैं एर लिफ्ट कराने के लिए कोशिस की जा रही है किन्तो अभी उड़ने न पाने के कारण से यह इस्तिती बनी है श्यूपरी में दो लोग काल कबलित हुए हैं बिंड में एक और मुरेना में बिजली गिरने से एक व्यक्ती की मौट हुई है सिंध का पानी, चंबल का पानी लगातार बढ़ रहा है अभी भी वारिस श्यूपरी और शोपुर में काफी हो रही है आने वाले 24 घंटे में श्यूपरी, शोपुर, निवाडी, गुना और असोग नगर इन जिलों में अतीवरश्टी की संभावना है इसलिए आपके माध्यम से ये विसे पहुँचे के लोग घरों पर ही रहें जबकि दतिया आगर मालवा मुरेना ग्वालियर यहां भी ऐलर्ट किया गया है यहां भी वारिस ज्यादा होगी श्यूपरी जिले के बिछी गाउं में पेल पर तीन आदवासी हैं एर लिफ्ट कराने के लिए कोसिस की जा रही है किन्तो अभी उड़ने न पाने के कारण से यह इस्तिती बनी है श्यूपरी में दो लोग काल कवलित हुए हैं बिंड में एक और मुरेना में बिजली गिरने से एक व्यक्ति की मौत हुई है उन्होंने कहा अभी और बारिश की संभावना है इसलिए अपील की है कि लोग घर में ही रहें मौरेना और भिंड जिले में अलर्ट किया गया है कल जो मैरिज गार्डन में 45 लोग पसे थे सब ही को निकाल लिया गया है मेशा ने राहूल गांधी के बेटफास्ट पॉल्टिक्स पर कहा राहूल पॉल्टिक्स ही करते हैं बार के समय कहीं मेहनत कर लेते सेवा कर लेते अभी सुबह से हेलिकॉप्टर उड़े नहीं है लेकिन प्रसासन्य लगातार जैसे कल जो मैरिज गार्डन के अंदर लोग भसे थे 45 वो सारे के सारे लोग 45 सारे के सारे लोग निकाल लिये गए है श्योपूर विजयपूर का मामला है वहाँ पर ऐसी इस्तिती बन रही है कि अगर और इस्तिती बढ़ेगी तो 30 गाओं जो लगे हुए हैं उनको भी खाली कराना पड़ेगा हमेसा पॉल्टिक्स ही करते हैं सेवा तो कभी वो करते नहीं ऐसी बाड़ की हालात में अगर वो कहीं बाड़ के एका जगे हुआते तो साइद देश की जन्ता को अच्छा लगता करुना की हालात में अगर किसी इस्पताल में हुआते तो साइद अच्छा लगता और यही देश की जन्ता पर चुनाओं में चुकाती है 440 पे आ जाते संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूटनीती तक दखन आप क्या हम आप देख रहे हैं दखल न्यूज